आज हम इस वीडियो में बताने वाले इस्तिग्मा का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज कैसे करते हैं So let's start the video इस्तिग्मा का अर्थ होता है कलंग, लांचन तो चले इसको सेंटेंस में और भी हची तरह से समझ लेते हैं Example The true free ends are close nearest the stigma इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है सच्चे मुक्त सोर ए है जो कलंग के सबसे करीब है चले निक्स एक्जम्पल जान लेते हैं There is still anormous stigma attest to mental illness इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है मानसिक बिमारी से अभी पे बहुत बरा कलंग जुरा हुआ है चले निक्स एक्जम्पल जान लेते हैं There can be social stigma also from their peers इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उनके साथियों से सामाजी कलंग भी हो सकता है तो चले आखरी एक्जम्पल जान लेते हैं protruding from each in the image below are too long stigma lovis इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है नीचे की सभी में प्रत्यक से उभरे हुए दो लंबे परतिकार गलोब है I hope friends आपको आज का ही वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको ही वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा साथ साथ हमारी सेनल को सबस्काइब कर दिजिएगा थैंकि फॉर वाचिंग